Hello students, आज हम डिस्कस करने वाले हैं बेसिकली इंडियन एग्रीकल्चर का पार्ट थर्ड, जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि बेसिकली इंडिया के एग्रीकल्चर को इम्प्रूव करने के लिए या ठीक करने के लिए हमें कौन कौन से रिफॉर्म्स करने चाहिए। तो वही हम इस पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मेरा नाम है रवि कश्यप और आप देख रहे हैं इकोनॉमिक्स की 95+ सीरीज। तो स्टूडेंट, जैसा कि आज का टॉपिक में हम डिस्कस करने वाले हैं कि इंडियन एग्रीकल्चर में ऐसे कौन कौन से रिफॉर्म्स करने चाहिए जिससे हमारे एग्रीकल्चर को ठीक किया जा सके। अब उस रिफॉर्म्स में टोटल जो रिफॉर्म्स है उसको हम तीन कैटेगरी में बांट रहे हैं। पहली कैटेगरी को हम बोलेंगे टेक्निकल रिफॉर्म्स, दूसरी को बोलेंगे इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स एंड थर्ड को बोलेंगे जनरल रिफॉर्म्स। तो सबसे पहले हम चलते हैं टेक्निकल रिफॉर्म्स की तरफ कि ऐसे कौन कौन से टेक्निकल रिफॉर्म्स हमें करने चाहिए जिससे हमारे एग्रीकल्चर को सुधारा जा सके। ठीक है, तो उसमें सबसे पहले आ रहा है यूज ऑफ HYV seeds. अब ये HYV seeds क्या होता है? देखिए, इसकी फुल फॉर्म होती है high yield variety seeds. Means ऐसे बीज का प्रयोग करना जिससे कम बीजों में ज्यादा प्रोडक्शन हो, उनको बोला गया हाई यील्ड वैरायटी सीड्स। ठीक है, तो पहली चीज, अगर हम ऐसे बीजों का प्रयोग करेंगे तो हमारा प्रोडक्शन पहले की तुलना में क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। Point number second is use of chemical fertiliser. देखिए, यूज ऑफ केमिकल फर्टिलाइजर से हम अपने प्रोडक्शन को बढ़ा सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, कुछ लोग कहेंगे केमिकल फर्टिलाइजर हमारे लिए अच्छी नहीं होती है, हमारे को ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर का यूज करना चाहिए। आपको बताना चाहूंगा, हर वो चीज हमारे लिए बेकार है जिसकी हम क्या कर देते हैं, अति कर देते हैं। अति का मतलब क्या है कि उसे नॉर्मल से ज्यादा यूज कर लेते हैं। ठीक है, हर चीज हमारे लिए एक्सेस क्या है, बेकार ही है। तो केमिकल फर्टिलाइजर को भी यूज करना चाहिए बट एक लिमिट तक। Point number next is use of insecticides and pesticides. आपको पता है हमारी फसलों में कीड़े लग जाने की वजह से वो बर्बाद हो जाती है या उसको प्रोडक्शन नहीं मिल पाती। तो उनसे बचाने के लिए हमें क्या करना चाहिए, पेस्टिसाइड्स का यूज करना चाहिए जिससे कीड़े मकोड़े हमारी फसल को बर्बाद ना कर सके और हमारी पैदावार बढ़ सके। Point number next is science farm management. देखिए, पुराना जो ट्रेडिशनल तरीका था ना खेती करने का, आज मोस्टली लोग वो उगा रहे हैं, उसी तरह से प्रोडक्शन कर रहे हैं। लेकिन आज के टाइम में नए नए तरीके आ गए हैं। आपने पढ़ा होगा ग्रीन हाउस में हम तरीके से क्या करते हैं, पैदावार करते हैं कई सारी ऐसी फर्टिलाइज़र की जिससे ज़्यादा रेट पर हम उसे सेल कर सकते हैं। और कई ऐसे मौसम में भी दूसरी फसलों को उगाया जा रहा है जो उस टाइम पे नहीं उगती थी। कारण क्या है, हमने उसको ढंग से मैनेजमेंट किया है और सीमित खेत के अंदर ही अपनी फसलों की संख्या को बढ़ाया है। मीन्स बहुत ज़्यादा फसलों को बड़ा पैदा करने लग गए हैं। मीन्स डाइवर्सिफिकेशन ऑफ एग्रीकल्चर करा है। पहले कहाँ एक दो फसल उगाते थे, अब हम ज़्यादा उगा रहे हैं। तो ये है क्या सारा, ये सारा क्या है, साइंस फार्म मैनेजमेंट है। अपने आप को जहाँ प्रोडक्शन करते हैं उसका मैनेजमेंट करिए ढंग से, तो आपका प्रोडक्शन बढ़ सकता है।
Mechanized means of cultivation, which means यहां पर है कि खेती बाड़ी करने के लिए, कृषि करने के लिए किसानों को मशीनें प्रोवाइड कराई जाए, सस्ता क्रेडिट दिया जाए, तो इनको इंफॉर्मेशन दी जाए। तो इस सारे सिनेरियो को बोला गया mechanized means of cultivation means ढंग से ऑर्गेनाइज तरीके से उनको खेती के लिए मैकेनिस्ट प्रोवाइड करना। उसके बाद आते हैं, अगर हम इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स की बात करें तो बात आ रही है हमें करना क्या है अगर हमें एग्रीकल्चर को ठीक करना है। तो सबसे पहली जो बात है इंपॉर्टेंट वो है यहाँ पर मीडिएटर मींस इंटरमीडिएटर। वो क्या रहा है, एक हमारा किसान होता है, बेसिकली समझाने के लिए बता रहा हूँ, उससे फसल जाती है किसी इन लोगों के पास, ए बी सी के पास, और बाद में ये बेचेंगे किसको, कस्टमर को। अब होता क्या है, इसकी फसल यहां पर जाकर बहुत ज्यादा महंगी सेल होती है, लेकिन उसमें से किसान को जो पैसे मिलते हैं वो बहुत ही कम मिलते हैं। होता क्या, किसान का यहाँ पे घाटा हो रहा है, कम फायदा कौन कमा रहे हैं, ये जो मीडिएटर है बीच में, वो पैसा बीच में कमा रहे हैं। तो हमें क्या करना है, इन लोगों को यहां से हटाना है। तो उसके लिए वर्ड बोला गया अबोलिशन ऑफ इंटरमीडिएटर्स या मीडिएटर्स भी बोल सकते हैं आप, ठीक है, ये हटा दीजिए। Next, regulation of rent. कुछ किसान ऐसे होते हैं जिनके पास अपनी जमीन नहीं होती, वो किसी और के खेत पे क्या करते हैं, काम करते हैं। अब प्रॉब्लम क्या होती है, जो लैंडलॉर्ड होता है वो अपने मन मुताबिक उस फसल का हिस्सा अपने पास रख लेता है या रेंट ले लेता है। तो उस गवर्नमेंट को चाहिए कि वो क्या करे, रेंट को फिक्स करे जमीन के अकॉर्डिंग कि कितना रेंट देना चाहिए, ठीक है। तो उस हिसाब से किसान भी क्या करेगा, अपनी फसल के हिस्से में से जो कमाया उसका कुछ पार्ट उसको रेंट के रूप में दे देगा। लेकिन अभी ऐसा नहीं है, कोई भी कितना भी रेंट वसूल लेता है, ठीक है। कंसोलिडेशन ऑफ होल्डिंग, इसका मतलब समझो क्या है, एक किसान है जिसकी एक जगह यहां पर है, एक खेत इसका यहां पर है और एक खेत यहां पर है। अब या तो वो चारों जगह भागे, तीनों जगह भागे, एक खेत और मान लीजिए चारों जगह भाग रहा है, आधा टाइम तो उसका क्या चला जाएगा, भागने में चला जाएगा, क्योंकि उसे चारों खेतों में नजर रखनी है। तो गवर्नमेंट को क्या चाहिए कि उससे ये सारी जमीन ले ले, चारों जमीन ले ले, क्या करो ऐसे तो नुकसान हो जाएगा। और चारों जमीन लेने के बाद उतनी ही जमीन एक एरिया में प्रोवाइड कर दे, इसे हिंदी में कहते हैं चकबंदी। मतलब उतनी सारी जमीन लेके उसे एक एरिया में प्रोवाइड करना ताकि उसको उतना भागना ना पड़े, इसे बोलते हैं कंसोलिडेशन ऑफ होल्डिंग, जिससे किसान का टाइम बचेगा, मेहनत बचेगी और काम क्या करेगा, ज्यादा करेगा, जिसकी उसकी प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ जाएगी। क्लियर है?
उम्मीद करता हूं स्टूडेंट आपको ये लेक्चर समझ आ रहा होगा। वेल, आप सोच रहे होंगे अचानक से पढ़ते पढ़ते सर कहां से आ गए, ये वीडियो क्यों रुक गई। तो भाई मैं बताना चाहता हूं, इसकी ऑलरेडी वीडियो मैंने कंप्लीट बना रखी है, जस्ट आपको इन्फॉर्म करने के लिए कि जी ये लेक्चर अवेलेबल है, आपको बताने के लिए मैंने ये वीडियो बनाई थी। तो अगर आपकी इसकी वीडियो डिटेल चाहिए, which means पूरी वीडियो चाहिए, फुल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, जाके क्लिक कर लो। प्लस वहां पर आपको इसकी प्लेलिस्ट का लिंक भी मिल जाएगा। प्लेलिस्ट मतलब जहां पर आपको सारी वीडियो क्या होंगी, अवेलेबल होंगी। वेल, इसके अलावा अगर आपको लगता है कि समझने के बाद आपको कोई डाउट रह गया है तो प्लीज कमेंट में लिख देना, मैं उसके ऊपर फर्दर वीडियो बना के आपके डाउट को क्लियर करने की कोशिश करूंगा। चलिए फटाफट उसको देखिए जाके, मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you, tata and bye bye.